नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। प्रिय स्वजनों, Gita for The Modern Age का आज नाइन्टी सेकेंड पार्ट है। बहुत सुंदर रूप से अपनी यात्रा चल रही है। भगवत Gita के तीसरे अध्याय पर हम चिंतन कर रहे हैं, कर्मयोग पर। परमात्मा के आशीर्वाद भी दे दें जिस परिवार ने इस पर का मनोरथ किया है, सेवा प्रदान की है। पूजा बहन, मेहुल भाई त्रिवेदी और उनका प्यारा पुत्र हरिवंश, दुबई से ये परिवार है और बड़ी उदारता से उन्होंने भगवान श्री Krishna की ये सेवा प्रदान की है सत्संग के रूप में। ईश्वर का अनुग्रह उन पर निरंतर बरसता रहे। आइए प्रिय स्वजनों, पिछले दो सत्रों में हमने देखा भगवत Gita के तीसरे अध्याय के चौदहवें और पंद्रहवें श्लोकों का चिंतन किया कि सृष्टि का एक जो सुंदर सत चक्र चल रहा है। अन्नाद भवंती भूतानि, अन्न से जीव मात्र का सर्जन होता है। पर्जन्याद अन्न संभव, वह अन्न जो है वो पर्जन्य से, वर्षा से उत्पन्न होता है। यज्ञाद भवति पर्जन्य, यज्ञ से वर्षा होती है। और यज्ञ कर्म समुद्भव, कर्म से यज्ञ की उत्पत्ति होती है। कर्म ब्रह्मोद्भवम विद्धि, कर्म वेद से निर्माण होते हैं। ब्रह्माक्षर समुद्भवम, वेद अक्षर परमात्मा से उत्पन्न होते हैं। तस्मात् सर्वगतम ब्रह्म, इसलिए सारा जो ये सर्वगत, सर्वव्यापी, ऑमनीप्रेजेंट ऐसा जो ब्रह्म है वह नित्यम यज्ञे प्रतिष्ठितम, वो निरंतर यज्ञ में प्रतिष्ठित होता है, यज्ञ में उसकी प्रतिष्ठा होती है। बहुत सुंदर रूप से हमने नब्बे और इक्यानवे, नाइन्टी एंड नाइन्टी वन, ये दो सेशन में उनके ऊपर चिंतन किया। आइए आज सोलहवें श्लोक से आरंभ करें और यदि प्रभु की इच्छा होगी तो सत्रहवें श्लोक का भी चिंतन आज के ही सत्र में करेंगे। पुस्तक आप सभी के पास है भगवत Gita का तीसरे अध्याय का सोलहवां श्लोक। एवं प्रवर्तितं चक्रम नानुवर्तयति यः अघायुरिन्द्रियारामो मोघं पार्थ सजीवति। भगवान श्री Krishna कहते हैं, अर्जुन, एवं प्रवर्तितम चक्रम, इस तरह से। और ये इस श्लोक में भगवान श्री Krishna ने अर्जुन को संबोधन किया है पार्थ, पृथा का पुत्र। और ये संबोधन भी क्यों किया है उस पर हम चिंतन करेंगे।
हे पार्थ, यह इह एवं प्रवर्तितम चक्रम न अनुवर्तयति। जो व्यक्ति इह, इह का अर्थ यहाँ इस मनुष्य लोक में इस तरह का ये जो चक्र प्रवर्तित है, ये चक्र ठीक प्रकार से परंपरा से प्रचलित है, चल रहा है प्रवर्तित, उस चक्र को न अनुवर्तयति, इसका पालन नहीं करता, इसके अनुसार नहीं चलता, इस चक्र का अनुवर्तन नहीं करता, who does not follow this established system, a cyclic system in this universe. सह, वह व्यक्ति कैसा है? इंद्रियारामः, इंद्रियों में ही रममाण है, सेंशुअल happiness में ही डूबा हुआ है। अघायु, संस्कृत में अघ शब्द का अर्थ होता है पाप और आयु जीवन, पापमय जीवन जीता है। He is leading a sinful life. और मोघम जीवती, वो व्यर्थ जीता है। He is living in vain. बड़ी स्पष्ट बात, मैंने बार बार प्रभु आत्मीय स्वजन आपसे कहा है कि भगवत Gita में जब कोई स्पष्ट बात करनी होती है तो Shri Krishna does not mince words. वो जो कहना है वो बड़ी स्पष्ट भाषा में कह देते हैं, फिर वहाँ शब्दों की वो नहीं करते। He does not beat around the bush. भगवान श्री Krishna कहते हैं ये सृष्टि का चक्र चल रहा है। There is a form established, well maintained, self operative system, उसी को कहते हैं चक्र। किसके ऊपर आधारित है वो? यज्ञ के ऊपर आधारित है। और यज्ञ का अर्थ मैं बार बार आपको स्पष्ट कर दूँ, शेयरिंग एंड केयरिंग, परोपकार की प्रवृत्ति, सेल्फलेस एक्टिविटी, निष्काम कर्मयोग, वह यज्ञ है। उसके ऊपर आधारित है ये सृष्टि का सारा चक्र, सारी system. Sacrifice is the supreme law of life, इसको याद रखना। यज्ञ, समर्पण भाव, परोपकार, ये सृष्टि का सबसे बड़ा परमोच्च सिद्धांत है। The individual and cosmos depend on each other. व्यक्ति और समष्टि एक दूसरे पर आधारित है।
This entire system is interdependent. वहाँ कोई भी व्यक्ति इंडिपेंडेंट होने का दावा कर ही नहीं सकता, एक दूसरे पर आधारित है। कांस्टेंट इंटरेक्शन, इंटरचेंज चलता ही रहता है। He who does not help to turn the wheel thus set in motion, एवं प्रवर्तितम चक्रम, ये जो बहुत अच्छी तरह से सिस्टम चल रही है उसमें जो कंट्रीब्यूट नहीं करता है, हेल्प नहीं करता है, वह अघायु, evil in his nature, sensual in his delightfulness, and he lives his life in vain. अब इसको जरा आप समझें डिटेल में। प्रिय स्वजनों, विज्ञान ने जो प्रगति की है, जो डेवलपमेंट हुआ है, उसमें दो बातें अत्यंत महत्वपूर्ण हैं। ये दो बातें नहीं होती तो आप जरा सोचिए, सृष्टि नहीं चलती। आज जिसको भी हम साइंटिफिक एंड टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट कहते हैं वो कुछ न होता, ये दो बातें न होती तो। कौन सी ये दो बातें हैं? पहली, डिस्कवरी ऑफ फायर, अग्नि की शोध और अग्नि पर अंकुश, ये मानव संस्कृति के विकास में इतनी बड़ी बात है। प्री हिस्टोरिक टाइम में, प्रागैतिहासिक समय में मनुष्य जब पशु जैसा जीवन जीता था तब भी आग तो लगती थी सृष्टि में। दो वृक्षों के आपस में घर्षण से हवा चलती और वो लगता तो आग जंगल के जंगल लग जल जाते थे, आग थी, लेकिन आग के ऊपर मनुष्य का अंकुश नहीं था। मनुष्य बेचारा ठंडी में ठिठुरता रहता, कच्चा भोजन, शिकार जो उसने किया होगा वो कच्चा भोजन खाता था, क्योंकि आग, अग्नि नहीं थी उसके पास। तो मानव जाति के विकास में एक अद्भुत मकाम है। It's a it's a very important landmark in the history of human development कि मनुष्य ने आग को कंट्रोल में, वो चकमक के दो पत्थर घिस के नीचे घास और ये रख के वो अग्नि जलाने लगा। उसे जब चाहे वो अग्नि जला लेता, जब चाहे वो बुझा देता, जितना अग्नि चाहिए उतना रख लेता।
अब वो ठंडी में अपनी आग सेंक करके शरीर को स्वस्थ रखने लगा। रात के समय जहाँ उसके पाँच सात दस झोंपड़े होते थे, वहाँ पर बैठकर आसपास आग जलाकर जंगली हिंस्र पशुओं से, वाइल्ड एनिमल से अपने आप को बचा सकता था, भोजन पका सकता था। और फिर तो विज्ञान जैसे जैसे आगे बढ़ने लगा, अग्नि के कितने स्टीम इंजन, स्टीम पावर, कितनी बड़ी बात है। अब जरा शांति से सोचिए, यदि जीवन में से आग को हटा लिया जाए तो हमारी सारी संस्कृति कड़ड़ड़ भूस करके नीचे गिरेगी। तो पहली हमने जो कंट्रोल पाया वो अग्नि। मानव विकास में, मानव के इतिहास में बहुत बड़ी ये फिलिप माना जाता है। दूसरी बात है चक्र की खोज, और उसी के साथ में गणित के क्षेत्र में आर्यभट्ट ने जो शून्य की खोज की, और ये तो बड़ी रिसेंट बात है प्रिय स्वजनों, बारह सौ पंद्रह सौ वर्ष पहले की बात है। तभी तक मनुष्य के पास शून्य नहीं था। हाँ, भारतीय संस्कृति के ऋषियों के पास था, जो आर्यभट्ट ने विश्व को पूरी दुनिया में देखो, ग्रीक culture है अद्भुत। आज भी आप ढाई हजार वर्ष पहले के रूइंस हैं वो भी देखो ग्रीक culture में। तो गया हूं रोम में और इटली में, मैंने सब जगह देखा है ग्रीक culture में, रोमन culture में, लेकिन उनके अक्षर देखो जीरो नहीं था, तो वो रोमन स्क्रिप्ट में अब घड़ी के बारह भी बजते तो एक्स वो टेन होता है, फिर दो करने पड़ते हैं, फिर वी का अक्षर है वो फाइव है, उसकी बाईं तरफ एक लिखो तो चार, दाईं तरफ लिखो तो छः, एक बढ़ता है। और बड़ी बड़ी जब संख्या करनी हो तो उसमें तो आपको पढ़ने में मेहनत पड़ेगी। हमारे मुंबई में, कलकत्ता में वो प्राचीन जो बिल्डिंग है उसमें वो बिल्डिंग कब बना वो रोमन स्क्रिप्ट में लिखा गया है, तो आपको गिनना पड़ता है, ये एक एक्स, दूसरा एक्स मतलब ये दो, एल मतलब वो पचास वाला, ऐसा सब करके आपको गिनना पड़ता है। हाँ, ये बिल्डिंग 1912 में बनी थी। जीरो आ गया, पूरा गणित सरल हो गया। और वही जीरो की जो साथ में जुड़ा है चक्र का shape, wheel, and literally this invention of wheel has set the scientific and technological development of human race in motion. ये व्हील की वजह से, चक्र की वजह से। अगेन एक बार शांति से जरा आंख बंद करके सोचो कि हमारे पास यदि चक्र न होता, व्हील न होता। प्रिय स्वजनों, घड़ी के अंदर का मशीन भी देखो, छोटे-छोटे चक्र होते हैं, वहां से लेकर के गाड़ी के व्हील, बड़े-बड़े मशीनों के व्हील, ये चक्र की वजह से कितना काम सरल हो गया।
और चक्र की विशेषता है, भगवान जो है कहते हैं ना, एवं प्रवर्तितम चक्रम, ये चक्र जो इस प्रकार के प्रवर्तित है, प्रचलित है, चक्र की विशेषता यह है कि वह अपने आप घूमता है। It has minimum frictional hindrances, वो अपने आप जाता है। कोई चतुष्कोण होगा, स्क्वायर, और उसको आपको घुमाना है तो कितना कठिन पड़ेगा, लेकिन वही बात है, चक्र को आप थोड़ा सा धक्का मारो तो चक्र कितनी दूर तक जाता है। चक्र की विशेषता है वो अपने आप घूमता है। भगवान भी यहां कहते हैं कि ये जो अपने आप घूमता है, ईश्वर की ये मौलिकता है, या तो ईश्वर की जो ईश्वरीय शक्ति है, the divine power of the supreme, वो क्या है? उन्होंने जो सृष्टि का सर्जन किया, जो सृष्टि की, he created this world, this existence, वह ऑटो पायलट सिस्टम है। हाँ, उसकी अपनी मौज हो तब वो आकर के अवतार धारण करे, आए, थोड़ा सा कचरा साफ करके जाए, वो बात अलग। लेकिन एक बार सृष्टि कर ली, अब वो सृष्टि अपने आप चलती रहती है, ऑटो पायलट सिस्टम है वो। बार बार ईश्वर को सुबह दोपहर शाम रात 24 घंटे उधर बैठा नहीं रहना पड़ता, ये चल रहा है कि नहीं चल रहा है कि, वो तो साक्षी चेता केवलो निर्गुणश्च। God just, the supreme power just witnesses this existence. He has just set in motion, that's it. अब वो केवल साक्षी है, ऊर्जा देते रहता है और ये चक्र अपने आप चलता है। अब ईश्वर ने ये जो सृष्टि की है, जो चक्र स्वयं अपने आप चलता है, उस चक्र को चलाने में जो सहकार नहीं देता, और ये चक्र कैसे चलता है? ये श्लोक याद रखना, तीसरे अध्याय का दसवां और ग्यारहवां श्लोक। सह यज्ञ प्रजा सृष्ट्वा पुरोवाच प्रजापति, यज्ञ के साथ सृष्टि का सर्जन करके प्रजापति ने कहा, अनेन प्रसविष्यध्वमेष वोस्तिष्ठ काम, इस यज्ञ से ही तुम्हारा विकास होगा, तुम्हारी उन्नति होगी, ये यज्ञ ही तुम्हारी इष्ट कामनाओं की पूर्ति करने वाला बनेगा। It will fulfil all your desires.
और वो कैसे करना है? देवान भावयता नेन ते देवा भावयंतु वह परस्परम भावय। यही यज्ञ का कॉन्सेप्ट है, परस्परम भावयंत। Help each other, contribute to each others growth. और श्रेय परम वाप्स्यथ, तुम दूसरे की प्रगति कराओ, दूसरा तुम्हारी प्रगति अपने आप कराएगा। और ऐसे एक दूसरे की उन्नति करते हुए परस्परम भावयंता परम कल्याण को आप पाओगे। अब ये जो मूलभूत सिद्धांत है यज्ञ का, एक दूसरे की मदद करना, एक दूसरे की उन्नति करना, एक दूसरे का सहकार करना। व्यक्ति अपने बारे में सोचे वो ठीक है, वो तो एनिमल इंस्टिंक्ट है, लेकिन मनुष्यता की जो भावना है, इवॉल्व्ड थिंकिंग है, एनलाइटेंड थिंकिंग है, वो क्या है? Not just to think of one's own self but to think of others more than one's own self. क्योंकि दूसरे के विकास में ही अपना विकास है, दूसरे के कल्याण में ही अपना कल्याण है। अपने बारे में तो सबको ही सोचता है, उसमें कौन सी बड़ी बात कर ली आपने। दूसरे के बारे में सोचना, परस्परम भावयंतः, ये यज्ञीय भावना है। और उसी से समग्र समाज का, समग्र राष्ट्र का, समग्र विश्व का कल्याण होगा। इस चक्र को जो फॉलो नहीं करता है, न अनुवर्तयति, केवल अपने बारे में सोचता है, वो क्या है? भगवान ने कहा अघायुरिंद्रिया राम। पहली बात तो कहा वो अघायु है, पापमय जीवन जीता है, is leading a sinful life. इसका अर्थ है वो जो भी करता है वो पाप करता है। इसको चिंतन करें क्यों करता है ये पाप। दूसरा, वो इंद्रियाराम है, वो इंद्रियों का उपयोग केवल आराम के लिए करता है, इंद्रियों में रममाण रहता है, सेंशुअल happiness में ही उसका जीवन बीतता है। और हे पार्थ, हे अर्जुन, वो मोघम जीवती, वो व्यर्थ जीता है। एक बात और समझ लें प्रिय स्वजनों, आधुनिक युग में जो हमारी थिंकिंग है, क्योंकि हम कई बार कहते हैं कि हम बहुत पढ़ लिख के आगे बढ़ गए, हम बहुत बुद्धिमान हो गए, we are highly intelligent, very, थोड़ी सी लिमिटेशन समझ के रखिए भाई अपनी। हमने पाप को केवल कुछ क्रियाओं का लेबल लगा दिया, कुछ क्रियाओं के ऊपर पाप का लेबल लगा दिया हमने कि ये करेगा तो पाप है, ये करेगा तो पाप है, ये करे, झूठ बोलेगा, असत्य भाषण करेगा पाप है, चोरी करेगा पाप है, व्यभिचार करेगा पाप है, भ्रष्टाचार करेगा पाप है, किसी का अपमान करेगा पाप है, हिंसा वायलेंस करेगा पाप है। हमने पाप को कुछ करने के साथ जोड़ा।
एथिकल एंड मोरालिस्टिक ग्राउंड पे ये बात सही है, लेकिन स्पिरिचुअल या तो रिलीजियस ग्राउंड पे जब आप आते हो, थोड़ा सा फाइनर एंड सटल थिंकिंग जब करने लगते हो, तब पता चल, पता चलता है कि sin can not be connected only with doing something, it is also connected with not doing certain things. अब जो केवल करने से जोड़ दिया वो क्या कहेंगे लोग? देखो हम तो झूठ नहीं बोलते, हम चोरी नहीं करते, हम भ्रष्टाचार नहीं करते, हम व्यभिचार नहीं करते, हम किसी को मारते नहीं, हिंसा नहीं करते, इसलिए हम पुण्यशाली हैं। हम पाप नहीं करते इसलिए हम पुण्यशाली हैं। Simply because we don't do certain things we are good people. यहां पर भगवत Gita में श्री Krishna बड़ी क्रांतिकारी बात करते हैं कि sin is not connected only with doing certain things, it is connected with are you omitting certain things in your doing list. कुछ बातें ऐसी होती हैं जो न करो तो भी पाप लगता है। ये सृष्टि का जो सिद्धांत है, बहुत सिंपल कह दो, यज्ञ न करो तो पाप लगता है। अब आजकल के जो सो कॉल्ड अनरिलीजियस पर्सन, जो हम किसी धर्म में नहीं मानते, we don't believe in rituals, ऐसा कहने वाले लोग कहेंगे हम यज्ञ नहीं करते। यज्ञ नहीं करते हो तो पाप कर रहे हो, because you are skipping, you are avoiding some certain thing which is a must. दूसरे अर्थ में कहूं, व्यक्ति कहेगा कि मैं अपनी मेहनत करता हूं, प्रामाणिकता से मेरा, मेरी आजीविका चलाता हूं, I earn through my ethical efforts, honest efforts, मैं चोरी नहीं करता, मैं किसी के वहां डाका डालने नहीं जाता, मैं झूठ नहीं बोलता, I pay my taxes regularly, मेरा देखो पूरा रिकॉर्ड क्लियर है, तो मैं अच्छा हूं, और मैं अच्छा हूं इसलिए मैं पुण्यशाली हूं। Gita यहां कहती है कि तुम प्रामाणिकता से मेहनत करके कमाते हो, वो तो वही करना चाहिए, लेकिन यदि तुमने प्रामाणिकता से जो कमाया है, मेहनत करके जो कमाया है, वो किसी दूसरे के लिए शेयर नहीं करते, परोपकार की भावना नहीं रखते, तो वो चोरी है। तैर्दत्ता न प्रदायैभ्यो यो भुंक्ते स्तेन एव सह।
तीसरे अध्याय के बारहवें श्लोक में श्री Krishna ने कहा, प्रामाणिकता से कमाना जितना आवश्यक है, जितना इंपॉर्टेंट है, उतना ही इंपॉर्टेंट है उसका कुछ शेयर दूसरे के लिए, परोपकार के लिए, धर्म के लिए, अध्यात्म के लिए उसका खर्च करना। वो नहीं करता है तो उसका अर्थ ये चक्र को फॉलो नहीं करता, अनुवर्तन नहीं करता है। अनुवर्तन शब्द का भी देखिए, अनु का अर्थ है फॉलो करना। सृष्टि के पास से आपको मिला तो आपने अनुवर्तन किया, आपने सृष्टि को वापस लौटाया कुछ। पेड़ पर से फल तोड़ तोड़ के खाते ही गए, लेकिन उस पेड़ के जड़ों में पानी या खाद डालने का प्रयास किया नहीं किया, तो ये पेड़ कब तक टिकेगा? फल कब तक लगेंगे उसके ऊपर? पेड़ से फल खाओ, आपके लिए ही है। पेड़ ने अपने परोपकार का कार्य किया, आपको फल दिया, तो आपने उस परोपकार का कुछ हिस्सा पेड़ की जड़ों में पानी का सिंचन करके लौटाया। ये चक्र पूरा होता है। आप पेड़ के पास से फल लो, फल खा करके तृप्ति का, आनंद का अनुभव करो, संतोष की अनुभूति करो, लेकिन तुरंत आपके मन में यह आना चाहिए कि इस पेड़ की जड़ों में जाकर जल देना, पानी देना, ये मेरा कर्तव्य है। ये नहीं करोगे तो इसका अर्थ आपने वो चक्र तोड़ा। ये केवल भोगवादी बने। फल खाते जाओ बस, पेड़ को तो जल देने की कौन सोचता है। ये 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 सेंशुअल अप्रोच है life के प्रति। इंद्रियाराम, ये पापी जीवन है। और Krishna तो कहते हैं मोघम पार्थ सजीवती, व्यर्थ, केवल अपनी इंद्रियों को बहलाने के लिए, मौज कराने के लिए, सेंशुअल happiness के लिए जो जीता है, श्री Krishna कहते हैं वो व्यर्थ जीता है। व्यर्थ जीता इसका अर्थ वो नहीं भी जिएगा तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, उसका होना न होना बराबर भी नहीं है, उसका होना नुकसानदायी है, न होगा तो अच्छा है क्योंकि कम से कम वो नेगेटिव कंट्रीब्यूट तो नहीं करेगा। यहां पर भगवान ने अर्जुन को पार्थ संबोधन किया है। अब देखिए, ये पूरी बात की चर्चा जब शुरू हुई ना, तीसरे अध्याय के नवें श्लोक में श्री Krishna ने अर्जुन को कौन्तेय संबोधन किया है। यज्ञार्थात कर्मणोन्यत्र लोकोयं कर्म बंध। वहाँ पहली बार भगवान ने यज्ञ शब्द कर्म के साथ जोड़ा है कि कर्म जो करे वो यज्ञ की भावना से करो। और वहाँ पर तदर्थं कर्म कौन्तेय मुक्त संग समाचर। हे कौन्तेय, यज्ञ क्या है? तदर्थं कर्म, उस परम के लिए, परमार्थ के लिए, परोपकार के लिए कर्म। तो वहाँ पर कहा था कौन्तेय, कौन्तेय अर्थात कुंता के पुत्र। और यहाँ भी कहा पार्थ, पार्थ का अर्थ पृथा का पुत्र, वही कुंता का पुत्र। तो भगवान ये कहता है अर्जुन, पहली बात तो देख, तू मेरी बुआ का बेटा है, मैं तुझे कोई अयोग्य बात तो नहीं बताऊँगा, मैं जो भी कहूँगा तेरे कल्याण के लिए कहूँगा। दूसरी बात, पार्थ का अर्थ पृथा का पुत्र, कौन्तेय का अर्थ कुंता का पुत्र, तुम उस माता के पुत्र हो जिसने अपना पूरा जीवन कर्तव्य निभाने में बिताया है। वो कहीं पर भी अपना कर्तव्य नहीं चुकी है। कितनी मुसीबतें उसको झेलनी पड़ी, कितने कष्ट सहने पड़े, फिर भी माँ कुंता ने कभी अपना कर्तव्य नहीं छोड़ा। उस कुंता के तुम पुत्र हो अर्जुन, याद रखो, तुम्हारा भी दायित्व बनता है, इट इज योर रिस्पॉन्सिबिलिटी कि तुम अपने कर्तव्य को मत चूको। क्षत्रिय के रूप में यहाँ पर धर्म की रक्षा करना, युद्ध में विजयी होना, पराक्रम से लड़ना, ये तुम्हारा कर्तव्य है अर्जुन। और वो इट विल अमाउंट टू यज्ञ। यदि निष्काम भाव से तुम, तुम कहते हो तुम्हें वो राज्यगादी, संपत्ति, सुख ये सब नहीं चाहिए, fine, I am, I am with you on that. मैं नहीं कहता कि तुम्हारी संपत्ति के लिए, भोग विलास के लिए युद्ध करो, नहीं, मैं ये कहता हूँ कि धर्म की रक्षा के लिए युद्ध करो। तुम्हें लड़ना इसलिए है अर्जुन ताकि समाज में धर्म की प्रतिष्ठा हो, सत्य की प्रतिष्ठा। तुम्हें राजगद्दी पर बैठने मिले, तुम्हें अयो-, अ, अ, हस्तिनापुर के मह-, महल में रहने को मिले, सुख सुविधा मिले, भोग विलास, इसके लिए लड़ना नहीं, ये मैं नहीं कह रहा। और इसीलिए भगवान श्री Krishna ने अर्जुन को प्रेरणा दी। उन्होंने यु-, कई लोग जो टीका करने वाले लोग होते हैं ना, वो क्रिटिसाइज करने वाले लोग, निंदा करने वाले लोग, वो क्या कहते हैं, श्री Krishna ने अर्जुन को युद्ध के लिए उकसाया। नो, ये समझे ही नहीं है Krishna को, या तो जानबूझ करके निंदा करने का पाप कर रहे हैं वे लोग, उकसाया नहीं है, इंस्टिगेट नहीं किया है, इंस्पायर किया। There is a difference between inspire and instigate. बुरे काम के लिए इंस्टिगेट किया जाता है और अच्छे काम के लिए इंस्पायर किया जाता है। हाँ? अंग्रेजी में you can not inspire someone to kill, you can instigate someone to kill, but you can inspire someone to progress. तो यहां पर श्री Krishna का जो मैसेज है वो इंस्पिरेशन है, इंस्टिगेशन नहीं है। ये तुम्हारा कर्तव्य है अर्जुन, और नहीं करोगे तो कुछ तुम चूक रहे हो, याद रखो, वो पाप होगा। ऐसे व्यक्ति का इंद्रियाराम जो केवल इंद्रियों का सुख चाहते हैं, पापी जीवन जीते हैं, उनका जीवन क्यों व्यर्थ है? कारण पहले, उनके जीवन से उनका अपना कोई पुरुषार्थ सिद्ध नहीं होता है। मानव देह धारण करके इस लोक में वो लोग आए, क्या उन्होंने पहले तो अपना भला किया? नहीं किया। वो इंद्रियों का सुख तो पशु भी भोगते हैं, उसमें कौन सी बड़ी बात कर दी। दूसरा, ऐसे लोगों के जीवन से समाज का कोई भला नहीं होता, समाज का कोई कल्याण नहीं होता, क्योंकि वो समाज के लिए सोचते ही नहीं है, परोपकार का सोचते ही नहीं है, दूसरों के लिए कुछ करना चाहिए वो तो सोचते नहीं। तो अर्थात क्या हुआ, उनके जीने से समाज का, समाज का कोई भला ना उनका अपना भला होता है ना समाज का भला होता है। तीसरी बात, वे अपना भला तो नहीं करते, लेकिन अघायु पाप इकट्ठा करते जाते हैं, मतलब वो अपना बुरा करते हैं, अपना नुकसान करें, भले ही उनको पता ना चलता हो, लेकिन वास्तविकता यह है कि वो अपने पाप का बैलेंस बढ़ा रहे हैं। तो इसका, इसका ये हुआ, इसका अर्थ ये हुआ कि ये लोग जितने अधिक जिएंगे उतना अधिक उनका पाप का झोला भारी होता जाएगा। They will add more and more sin to their own balance, इसलिए भी उनका जीना व्यर्थ है। और चौथी बात, ऐसे लोग जो केवल सेंशुअल happiness के लिए, जो केवल सेल्फिश मोटिव के लिए जीते हैं, वे लोग समाज की ये जो सिस्टम है उसको डिस्टर्ब कर देते हैं, इम्बैलेंस सर्जन कर देते हैं, समाज की व्यवस्था को असंतुलित कर देते हैं। अब जितने लोगों को हमने पापी कहा ना, चाहे वो रावण हो, चाहे वो कंस हो, चाहे वो हिरण्यकशिपु हो, या आधुनिक युग के जो कुछ राक्षस हैं, वो आप समझ लीजिए कौन है, आप सब जानते हैं। इन लोगों ने क्या किया, ये पापी लोगों ने, उन्होंने समाज व्यवस्था को असंतुलित कर दिया, उनके समाज का जो सुंदर बैलेंस था वो तोड़ दिया, इसलिए उनका जीना व्यर्थ है। मोघम पार्थस्य जीवती, तो इस श्लोक में प्रभु स्पष्ट कहते हैं कि जो कर्म करने हैं वो करने ही चाहिए, नहीं करोगे तो भी दोष लगता है। थोड़ा और इसको डिटेल में सोचें प्रिय स्वजनों, तो एवं प्रवर्तितम चक्रम, ये जो चक्र है उसका जो अनुवर्तन नहीं करता है। प्रिय स्वजनों, कोई भी जो सिस्टम चलती है ना, व्यवस्था, यंत्रणा, उसमें हाँ कोई बड़े पार्ट्स होते हैं, कोई छोटे पार्ट्स होते हैं, लेकिन छोटे पार्ट का भी रोल तो उतना ही होता है। तीस साल पहले की बात कर रहा हूं, कॉलेज में था, कॉलेज पूरी होने आई थी और स्कूटर लिया था पहला, टू व्हीलर। ले तो लिया, कुछ पता तो नहीं चलता था मशीन में। अब अभी के तो टू व्हीलर कैसे होते हैं मुझे पता नहीं, मैंने चलाए नहीं, लेकिन आज से तीस साल पहले की, यदि तीस पैंतीस साल पहले की बात करूं, बजाज कब और बजाज सुपर और ऐसे सब जो आते थे स्कूटर, चेतक आता था, मेरे पास सुपर या कब ऐसा कुछ था, तो बजाज का। अब बारिश की ऋतु हो या तो बहुत दिनों से चलाया ना हो तो कभी-कभी चलते हुए अटक जाता था या स्टार्ट ही नहीं होता था। पहुंचना है कहीं पर, चल नहीं रहा है स्कूटर। तो फिर कुछ लोगों ने बताया कि उस स्कूटर को ऐसे थोड़ा सा झुकाओ, उससे वो पेट्रोल में से कुछ पेट्रोल आता है और चालू होता है। वो एक तरीका था कि उसको थोड़ा सा झुकाओ और वो चल जाता था। और दूसरा एक तरीका था कि वो डिक्की खोल करके उसका स्पार्क प्लग आता था, वो पंद्रह बीस पच्चीस रुपए का स्पार्क प्लग होता था, बहुत ज़्यादा नहीं होता था। तो हम लोग सैंड पेपर आता है ना, कांच का, कांच जैसा पेपर घिसने का जो आता है, सैंड पेपर कहते हैं उसको, उसका एक टुकड़ा हमको बताया जा रहा था कि ये गाड़ी में रखो अंदर, और कभी ऐसी तकलीफ हो तो वो स्पार्क प्लग निकाल कर उसको जरा ये सैंड पेपर से घिस के वापस वापस वो स्पार्क प्लग डालो, तो चालू हो जाता था।
और बहुत तकलीफ हो, कभी न चले तो वो पंद्रह बीस रुपए का वो स्पार्क प्लग बदल दो, स्कूटर चलने लगता था। पूरा मशीन सही है, पूरा इंजन सही है, पेट्रोल में, टैंक में पेट्रोल भी भरा हुआ है, सब कुछ है, लेकिन ये दस बीस रुपए का स्पार्क प्लग वो पूरे स्कूटर को रोक लेता था। और ख़ास करके हमारे मुंबई में वो जो ह्यूमिडिटी होती थी उसकी वजह से कहा जाता था कि हो जाता था, छः आठ महीने में एक बार तो वो करना पड़ता था। अब जरा सोचो, इतना बड़ा वो पता नहीं दस पंद्रह हज़ार रुपये का स्कूटर आता था उस समय, उस ज़माने में, इतना बड़ा स्कूटर सब ठीक से चलता है, लेकिन वो पूरा यंत्रणा, पूरी मैकेनिज्म अटक जाएगी, आपका पेट्रोल भी काम नहीं करेगा, आपकी मोटर भी काम नहीं करेगी, आपका डायनेमो लाइट वाला कुछ काम नहीं करेगा, वो छोटे से स्पार्क प्लग की वजह से, दस बीस रुपए के स्पार्क प्लग की वजह से। तो पूरे मशीन के हिसाब से देखो तो क्या है, वो नगण्य है, इनसिग्निफिकेंट है। इनसिग्निफिकेंट होकर के भी वो अपना सिग्निफिकेंस खोता नहीं है। वो छोटे से स्पार्क प्लग का भी महत्व है। वो यदि नहीं चलेगा तो पूरी सिस्टम बंद हो जाएगी। गाड़ी के अंदर भी ऐसा कुछ होता होगा। अब ये मशीनों से मेरा कोई ज़्यादा संबंध रहा नहीं है। एक जोक याद आया मुझे। कोई बहुत बड़ी मशीन थी फैक्ट्री में और वो मशीन बंद पड़ गई, पूरी फैक्ट्री बंद पड़ गई, प्रोडक्शन रुक गया, रॉ मटेरियल का गोडाउन भरा हुआ है, बाजार में माल की डिमांड है, लोगों ने एडवांस पैसे देकर के माल बुक कराया है, डिलीवरी सिस्टम जो पूरी ट्रक सब ले जाने वाली वो तैयार खड़ी है, लेकिन फैक्ट्री बंद है, क्या करें, प्रोडक्शन लाइन बंद हो गई। बड़े बड़े इंजीनियर आए, बड़े बड़े लोगों ने कहा अरे ये तो पता नहीं चलता है, उसका एस्टीमेट दिया, बड़े बड़े एस्टीमेट आए कि ये मशीन खोलना पड़ेगा, ये करना पड़ेगा, उसको ये करना पड़ेगा, और एस्टीमेट भी सब लोगों ने बड़े बड़े दिए। किसी ने दस लाख रुपया, किसी ने पंद्रह लाख रुपया, किसी ने बीस लाख रुपया। एक आदमी आया, आसपास में कहीं पर काम करता था वो, लेकिन था वो विचक्षण, मशीन की कुछ लोगों के ऐसे दिमाग चलता है वो मशीनों के बारे में। वो आया, उसको बताया गया, उसने कहा मैं चालू कर दूंगा।
कितना खर्चा होगा? तो उसने कहा दस लाख रुपए। कितनी देर में चालू करोगे? वो कहता है यदि हो गया तो पांच मिनट में चालू कर दूंगा। पांच मिनट में चालू कर दोगे? हाँ। दस लाख रुपए? हाँ, हाँ, चार दस लाख रुपया लगेगा। मालिक ने, जो फैक्ट्री का मालिक था, उसने सोचा दूसरे लोगों ने भी कहा है दस लाख, पंद्रह लाख, बीस लाख के भी एस्टिमेट आए हैं, सब बड़े बड़े एस्टिमेट आए और लोगों ने तो कहा हफ्ते हफ्ते भर तक फैक्ट्री बंद रखनी पड़ेगी, पूरा मशीन खोलना पड़ेगा, ये करना पड़ेगा और कितना दिन चलेगा पता नहीं, मैं रिपेयरिंग वर्क, मेंटेनेंस वर्क। और ये आदमी बोलता है कि पाँच दस मिनट में यदि चालू हो गया तो ठीक है, नहीं तो मैं चला जाऊंगा, एक रुपया नहीं लूंगा आपके पास से, लेकिन चालू हो गया तो दस लाख रुपया। फैक्ट्री के मालिक ने कहा चलो ठीक है, तय। वो आदमी आया, उसके हाथ में एक हथौड़ा था, किसी एक जगह पे जाकर के उसने दो तीन बार ऐसे हथौड़ा ठोका और मशीन चालू हो गया। कहा चलो मशीन आपका चालू हो गया, लाओ दस लाख रुपया। तो मालिक ने सोचा कमाल है भाई, पांच मिनट भी नहीं हुए, तुम केवल आए, एक जगह पे जाकर के तीन हथौड़ा मारा और दस लाख रुपया मांग रहे हो। तीन हथौड़ा मारने का दस लाख रुपया? वो कहता है तीन हथौड़ा मारने का दस लाख नहीं है, हथौड़ा कौन सी जगह पे मारने का उसके दस लाख है। हथौड़ा तो कहीं भी, भी मारा जा सकता है, लेकिन जिस जगह पे मारना चाहिए ताकि आपका मशीन चालू हो जाए उसके दस लाख रुपए ले रहा हूं मैं। इसको कहते हैं प्रिय स्वजनों यंत्र। छोटी सी जगह भी कहीं हो जाए, ये पता चलना चाहिए। और इस यंत्रणा को जो समझता नहीं है, श्री Krishna कहते हैं न अनुवर्तयति, वह व्यक्ति पूरे सिस्टम में बाधा डाल रहा है, पूरे सृष्टि के चक्र को बिगाड़ रहा है। एक बात रख गया, मनुष्य चाहे लाख भूल करे, वो स्वयं को सृष्टि से अलग समझता रहे कि मैं तो बलवान हूं, मैं तो बुद्धिमान हूं, मैं तो सुंदर हूं, मैं तो सत्ताधीश हूं, I am somebody, I am so and so, I am somebody, उसकी वजह से the world does not affect me, ये लाख बोलता रहे। वास्तविकता यह है कि मनुष्य प्रकृति से, मनुष्य ये पूरी समाज की गतिविधि से, मनुष्य ये अस्तित्व के सिद्धांतों से जुड़ा हुआ है।
संसार और व्यक्ति, they can not be mutually exclusive. वो कभी भी वाटर टाइट कंपार्टमेंट नहीं हो सकते। They are and they will always be connected somewhere somehow forever. One cannot disconnect himself completely from the rest of the world, at least on the material level, on the physiological level. संसार के स्तर पर अलग कर ही नहीं सकते। आत्मा की बात अलग है, वो जब बात आएगी तब उसकी चर्चा हम करेंगे, लेकिन as long as the physiology goes, as long as the biology goes, as long as the शरीर का, इसलिए तो भगवान ने कहा ना कि शरीर यात्रा भी चते न प्रसिद्ध कर्मण, ये शरीर की जो यात्रा है वो तो संसार से जुड़ी हुई है, प्रकृति से जुड़ी हुई है। इसलिए ये सृष्टि में चल रहे यज्ञ का पालन करना ये व्यक्ति का कर्तव्य है। और जो व्यक्ति वो चूक जाता है, केवल ममता, स्वार्थ, वासना, मोह, अहंकार, ऐसे विकारों से युक्त होकर केवल अपने इंद्रियों को सुख पहुंचाने में डूबा हुआ है, उसे यहां पर भगवान ने इंद्रियाराम कहा, इंद्रियों में रमण करने वाला कहा। और वैसा ये मनुष्य तो पशु से भी बदतर है। Such a person is worse than an animal. क्यों? क्योंकि पशु योनि में वो जो जीव है ना, वो तो बेचारे अपने पूर्वकृत पाप जो है उसको खपा रहा है, वो नए पाप तो नहीं करता। पशु कभी नए पाप का बंधन खड़ा नहीं करता, पुराने पापों को खपा रहा है। जबकि मनुष्य जन्म में आकर, मनुष्य शरीर पा करके जो व्यक्ति ये पाप कर्म कर रहा है वो क्या कर रहा है? वो पुण्य करने का अपना मौका, जो अवसर मिला है, ये मानव देह, जंतु नाम नरजन्म दुर्लभतरम पुंस्वम तथो विप्रता। क्या तो श्री रामचरितमानस के उत्तरकांड में गोस्वामी कहते हैं, बड़े भाग मानुष तनु पावा। श्रीमद् Bhagavat के सातवें स्कंद में प्रहलाद जी जो उपदेश करते हैं, दुर्लभम मानुषम जन्म तदप्य ध्रुवमर्थदम। एक रेयर अपॉर्चुनिटी जो मिली थी पुण्य करने की, वो गंवा रहा है। पुण्य तो नहीं कर रहा, पाप कर रहा है। इसका अर्थ वो अपने अधपतन का मार्ग बना रहा है, इसलिए उसको इंद्रियाराम कहा और अघायु कहा। अपने लिए तो पाप कर रहा है और सृष्टि को दुख पहुंचा रहा है।
मोघम पार्थ सजीवती। इसलिए ये बहुत पार्लियामेंट्री लैंग्वेज में, बहुत सभ्य भाषा में श्री Krishna ने कहा, ये व्यक्ति मोघम जीवते अर्थात व्यर्थ जीता है। इसका अर्थ ये हुआ, स्पष्ट भाषा में कहें प्रिय स्वजनों, तो Krishna ये कहना चाहते हैं कि ऐसा व्यक्ति मर जाए तो अच्छा है, व्यर्थ जीता है। इसका अर्थ क्या हुआ कि वो मर जाए, क्योंकि ऐसे व्यक्तियों के न रहने से कम से कम सृष्टि में दुख तो नहीं होगा, कम से कम वो इम्बैलेंस कर रहा था, असंतुलन कर रहा था, वो तो नहीं होगा। देखिए इस अध्याय में प्रभु कितने स्पष्ट हैं। बारहवें श्लोक में भी, तीसरे अध्याय के बारहवें श्लोक में भी प्रभु ने कहा कि ये जो परस्पर आदान प्रदान नहीं करता वो यो भुंक्ते स्तेन एव स तैर्दत्तान प्रदायेभ्यो। सृष्टि से हमें जो कुछ मिला है उसको सृष्टि में वापस न लौटाने वाला कौन है? चोर है। बारहवें श्लोक में भगवान ने कहा चोर है। अब यहां सोलहवें श्लोक में तो भगवान ने और जरा कड़क भाषा में कहा वो व्यर्थ जीता है। He lives in vain. ऐसे व्यक्ति का होना न होना बराबर है। तो प्रिय स्वजनों, जीवन में हमेशा ये प्रयास करना, ये जो प्रवर्तित चक्र है, यज्ञ चक्र, चक्र कैसा होता है? वर्तुलाकार है, सर्कुलर है, और उसकी एक वास-, एक खासियत है, उसकी एक विशेषता है। सर्कल का हमेशा एक केंद्र होता है। मैं तो science का विद्यार्थी रहा, गणित मेरा प्रिय विषय रहा, एस-, अ, अलजेब्रा एंड ज्योमेट्री। तो सर्कल की डेफिनेशन ही ये थी कि all the points are equidistant from the centre, उसको सर्कल कहते हैं। जब एक केंद्र बिंदु है, उस केंद्र बिंदु से इक्वल डिस्टेंस, और जो इक्वल डिस्टेंस है उसको रेडियस कहते हैं, त्रिज्या। तो पूरे कोई भी बिंदु को लो आप सर्कल के, वो उसके केंद्र से समान अंतर पर होगा। ये वर्तुल की विशेषता है। सृष्टि भी एक चक्र है। इसका अर्थ जितने भी जीव हैं, जितने भी पदार्थ हैं, जितने भी प्राणी हैं, वे सभी उसका जो केंद्र है आत्मा, परमात्मा, द सुप्रीम पावर, उससे इक्विडिस्टेंट है, मतलब सब समान रूप से जुड़े हुए हैं।
कोई अहंकारी व्यक्ति ऐसा माने कि मैं बहुत बड़ा हूँ and I am very important and others are not, वो उसकी अपनी ख्यालात हैं, उसके अपने विचार हैं। वास्तविकता ये है, जैसे स्कूटर में मोटर का भी महत्व है और वो छोटे से स्पार्क प्लग का भी महत्व है, ऐसे ये सृष्टि में छोटे से छोटा भी जीव होगा उसका भी महत्व। इसलिए जो अभी सब समझने लगे इकोलॉजी को, तो कहते हैं ना कि ये छोटी छोटी स्पीशीज जो वैनिश हो रही हैं, एक्सटिंक्ट हो रही हैं, वन्य जातियां, पशु जातियां, वनस्पति की जातियां, उनको बचाओ। सेव टाइगर, शेर को बचाओ, बाघ को बचाओ। क्यों? हमें लगता है अरे बाघ नहीं मरेगा, मार डालो, चमड़ा बेच दो, पैसा आता है। याद रखना, सृष्टि में यदि टाइगर नहीं रहेगा तो उससे अपने अस्तित्व पर भी कुछ नुकसान हो सकता है। हम कभी टाइगर के पास जाते नहीं, उसके पास जाने से डरते हैं, लगता है सीधा कोई संबंध नहीं है हमारा। फिर भी ये पूरी इकोलॉजी की जो व्यवस्था है उसमें टाइगर का होना आवश्यक है, लायन का होना आवश्यक है, हाथी का होना आवश्यक है। हमारे सामान्य व्यवहार से हमें लगता है कि हम कोई जुड़े हुए नहीं हैं, ठीक है, वो सामान्य बुद्धि है, लेकिन ये पूरे चक्र के रूप में तुलसी के पौधे की महिमा क्यों बताई? क्योंकि लोग कहते हैं हाँ, पूरी दुनिया में कौन तुलसी का पौधा लगाता है, फिर भी उनकी तो life चलती है ना। life चलती है, लेकिन तुम्हारे आंगन में यदि तुलसी का पौधा होगा तो तुम्हारी जीवन अच्छा होगा, बेहतर होगा, क्योंकि हम जुड़े हुए हैं। उस लिंक को तोड़ दोगे, कुछ वर्ष चले जाएंगे, और लाखों वर्षों का जो पृथ्वी का इतिहास में उसमें 100, 200, 500 वर्ष बहुत बड़ा मायना नहीं रखते, बहुत बड़ा अर्थ नहीं रखते, लेकिन उसके परिणाम भुगतने पड़ते हैं। शहर में रहने वाले व्यक्ति ने सोचा मेरा जीवन तो चलता है ना, जंगल में कुछ भी हो जाए मुझे क्या फर्क पड़ता है। जंगलों में आग लगने लगी, जंगल कटने लगे, विविध प्रोडक्शन के लिए, पेपर बनाने के लिए, मकान बनाने के लिए लोगों ने विचारहीन रूप से जंगलों को काटना शुरू कर दिया। 20-25 साल तक पता नहीं चला, लेकिन तुरंत फिर वो जो वैज्ञानिक थे वो सावधान हो, क्या हो रहा है, इतने हजारों एकड़ों में जमे जंगल जब कटने लगे तो ग्लोबल वार्मिंग, पृथ्वी पे गर्मी बढ़ रही है, क्या होगा? अरे नॉर्थ पोल में, साउथ पोल में बर्फ पिघल रही है, समंदर का पानी ऊपर आएगा, सुनामी आएगी, अर्थक्वेक होने लगेंगे, ये होने लगेगा, टेम्परेचर बढ़ने लगेगा।
अब वहाँ कागज़ की फैक्ट्री लगाने के लिए या तो घर बनाने के लिए, लकड़ी बनाने के लिए जो जंगल काट रहा है, वो तो कहेगा मैं तो यहाँ दो पाँच एकड़ का जंगल काट रहा हूँ, दो दो पाँच एकड़, कोई दूसरा, तीसरा, चौथा, ऐसे जब जंगल कटते जाएँगे। अब किसने सोचा था कहाँ जंगल है, कहाँ नॉर्थ पोल का ग्लेशियर्स हैं, बर्फ पिघल रही है, कहाँ वो समंदर है जिसका पानी बढ़ रहा है और कहाँ सुनामी आ रही। ये पूरा चक्र जुड़ा हुआ है प्रिय स्वजन। जंगल में लकड़ी काटने वाले आदिवासी को पता भी नहीं है कि वो जो पेड़ काट रहा है वो पेड़ उत्तर ध्रुव में जो बर्फ की शिलाएँ हैं उसको पिघला रहा है। वो, वो आदिवासी ने तो सोचा भी नहीं उसके बारे में कि वहाँ बर्फ की शिलाएँ हैं। वो आदिवासी ने सोचा भी नहीं है कि समंदर में उसकी वजह से लहरें बड़ी हो रही हैं। तो वो नहीं सोचा तो वो आदिवासी की अपनी अज्ञानता है, लेकिन उसके अज्ञान का परिणाम पूरी सृष्टि को भुगतना पड़ता। ये पाप है। तो यज्ञ से मेघ, मेघ से वृष्टि, वृष्टि से अन्न, अन्न से शरीर, शरीर से कर्म, कर्म से यज्ञ, फिर वो यज्ञ से मेघ, ये पूरा जो का चक्र है उसका पालन करना, सिस्टम को फॉलो करना, जो सिस्टम में सब कुछ इंटरडिपेंडेंट है। वैज्ञानिकों ने खोज की। अब उनकी तो बड़ी बड़ी अभिलाषाएँ थी, बड़ी बड़ी तमन्नाएँ थी, चंद्र पर जाएँगे, मंगल पर जाएँगे, गुरु पर जाएँगे, वहाँ यान भेजेंगे, सैटेलाइट भेजेंगे, वहाँ से ये होगा, उसके सेल फोन के सिग्नल्स वहाँ पर आएँगे, कम्युनिकेशन आसान हो जाएगा, two G, three G, four G, five G. अब जो एक के बाद एक के बाद एक सैटेलाइट जाने लगे, पहले तो लोग खुश हुए, वाह वाह कितनी प्रगति हो रही है, हम उपग्रह जो कृत्रिम उपग्रह छोड़ रहे हैं, वहाँ पर जो कैमरा लगे हैं, वहाँ पर जो इंस्ट्रूमेंट लगे हैं, उससे पूरी सृष्टि का हवामान, मौसम का पता चलता है, कहाँ कब बारिश आएगी, क्या होगा, कैसे होगा, सब पता चलता है, प्रगति हो रही। कुछ वैज्ञानिकों ने सावधान करके कहा कि आप ये जो धड़ाधड़ सैटेलाइट छोड़ रहे हो ना, उससे पृथ्वी के ओजोन लेयर्स में होल्स हो रहे हैं, छिद्र हो रहे हैं, और उस ओजोन लेयर्स में जो छिद्र हो रहे हैं उसकी वजह से सूर्य की जो हानिकारक किरणें हैं वो पृथ्वी में प्रवेश कर रही हैं, और उससे मनुष्यों को, पशुओं को, कई लोगों को कई प्रकार के रोग होने लगे, कुछ प्रकार के स्किन डिजीज होने लगे।
हमारे नारायण भाई पटेल अहमदाबाद में बड़े सुलझे हुए वैज्ञानिक, एनवायरमेंटलिस्ट, रत्न हैं एक प्रकार के। समाज समझे न समझे वो समाज की मर्यादा है। मेरे बहुत प्रिय स्वजन, अत्यंत परस्पर आदर का भाव है। उनकी कितनी छोटी छोटी बातें मैंने जीवन में रख ली, उतार ली। वो बड़ी बड़ी कॉन्फ्रेंसेस में जाकर के विश्व भर में वो एनवायरनमेंट के ऊपर पेपर्स प्रस्तुत करते हैं। सामने मिलेंगे तो आपको कुर्ता पजामा पहने हुए हमारे नारायण भाई पटेल, आपको पता भी नहीं चलेगा कि इतना बड़ा साइंटिस्ट और पृथ्वी के लिए इतना सोचता है वो आने वाले उज्जवल भविष्य के लिए। छोटी बात उन्होंने मुझे बताई। अब यूजुअली हम सबका एसी रखते हैं। मैं आप सबसे पूछूँ, आप जो एयर कंडीशनर रखते हो टेम्परेचर कितने पर रखते हो? विशेष करके जो यंग जनरेशन, युवा पीढ़ी, वो कहेंगे ट्वेंटी, बीस, बाईस पर। गाड़ी में भी एसी करोगे तो बाईस, इक्कीस, बाईस, सब तेईस, बहुत बहुत। मैं भी वही करता था, बीस पर, बाईस पर, तेईस पर एसी रखो और फिर कंबल ओढ़ के सो। हमारे नारायण भाई ने कहा ये तो मूर्खता है, बीस डिग्री पर एसी रखो और कंबल ओढ़ के सो। नहीं, नारायण भाई ने मुझे समझाया सत्ताईस डिग्रीज रखना चाहिए। और ये मैं बात करता हूं दस बारह वर्ष पहले की। अभी सब लोग वो एयर कंडीशन वाले भी बोलते हैं, कई बार आता है कि सत्ताईस डिग्री रखना चाहिए, उससे कम मत रखो। मुझे तो ये पंद्रह वर्ष पहले कहा नारायण भाई, पंद्रह वर्ष पहले मैंने, वो मेरा एक स्वभाव है, जब भी कोई व्यक्ति मेरी अच्छी, मेरी भलाई के लिए कहता है, मुझे पता था ये मेरी भलाई के लिए कह रहे हैं, अच्छी बात कर रहे हैं, लॉजिकल बात कर रहे हैं, तो मैं तुरंत उसको आचरण में रख देता हूं। फिर मैं वहां जिद नहीं करता, नहीं लेकिन मुझे, कुछ लोग ऐसे भी, नहीं मुझे तो ट्वेंटी की ही आदत है, उसके बिना तो हम सो ही नहीं सकते। मरो, नहीं सो सकते हो तो, इतना तो हमें चाहिए ही चाहिए। ये तो छोड़ो, क्या कहें हम, भगवान ने बहुत कह दिया, इंद्रिया राम गायु मोघम पर जीवती। मैं ऐसा जिद्दी नहीं, मैं कबूल करता हूं। सोता था मैं बीस डिग्री बाईस डिग्री में, लेकिन हमारे नारायण भाई पटेल ने जब बताया गुरुजी ये नहीं, अयोग्य है, ये ये शरीर के लिए अच्छा नहीं है, आंखों के ड्राइनेस आ जाएगी, आपकी हड्डियां नुकसान करने लगी, हड्डियों को नुकसान होगा, आर्थराइटिस जल्दी आ जाएगा। तो ये जब सब उन्होंने मुझे बताया, आज मेरे रूम में टेम्परेचर सत्ताईस डिग्री होता है सेंटीग्रेड में। परदेश जाता हूं तो फ़ारेनहाइट का उस हिसाब से सेवेंटी फाइव के ऊपर ही रखता हूं मैं फ़ारेनहाइट में, अमेरिका में, कनाडा में जब होता हूं।
और वो आदत पड़ गई। बहुत अच्छा है, हो सके तब तक। अब एसी का इस्तेमाल भी कम कर दिया। कुदरती जो हवा है नेचुरल, मैं पंखा भी नहीं, पंखा की तो खैर पहले से आदत नहीं थी। तो जितना प्रकृति के साथ रहेंगे, जितना प्रकृति के समीप रहेंगे, 20-22 डिग्री सेंटीग्रेड वाला एसी तुम्हें लगता है कि सुख है, कंफर्ट है, लेकिन वो नुकसान कर रहा है। व्यक्ति को भी जो अंदर है एसी के अंदर उसको भी नुकसान कर रहा है, बाहर के वातावरण को ग्लोबल वार्मिंग में कंट्रीब्यूट कर रहा है, वो कार्बन ज्यादा फेंक रहा है बाहर, सभी को नुकसान है। प्रिय स्वजनों, जीवन ये एक संयुक्त घटना है। मैंने ये कहा ना कि ओजोन लेयर में छिद्र होते हैं, उससे स्किन डिजीज होना शुरू हो गया। अब जिसको वो स्किन डिजीज उसको पता नहीं है कि ये स्किन डिजीज उसको हुआ है, वो रॉकेट छोड़े हैं, उससे जो गलत प्रकार की सूर्य किरणें आ रही हैं। बताया था मुझे नारायण भाई ने, मैं भूल गया वो, उसके लिए जो सन ग्लासेस भी पहनते हैं ना, वो छोड़िए, वो मुझे याद नहीं आएगा अभी, क्योंकि मैं अब मुझे उसकी जरूरत नहीं है ना, मैं पालन करता हूँ नियमों का। अल्फा रेज ऐसा कुछ कहते हैं, अल्फा रेज नहीं कुछ है वैसा नाम उसका। प्रिय स्वजनों, ये पूरी सृष्टि एक इंटरडिपेंडेंट सिस्टम है, इंटर रिलेटेड। हम एक छोटा सा ये कुर्ता भी मैंने पहना है ना, हम क्या समझते हैं, दुकान में गए, कपड़ा पसंद आए, खरीद कर ले आए, दर्जी को दिया, खत्म हो गई बात, केवल पैसे से मिल जाएगा। कितने लोग जुड़े उस खेत में, जो मजदूरी जिसने की, किसान जिसने कॉटन को, कपास को उगाया, रुई को उगाया, खलिहान में ले आए, रुई को सुखाया, वहां ट्रक ड्राइवर उसको फैक्ट्री में ले गया, फैक्ट्री में इसका कपड़ा बना, कपड़े में भी कितने लोगों ने, मजदूरों ने काम किया। वहां से फिर होलसेलर, फिर रिटेलर के वहां आया, रिटेलर के वहां से आप ले आए, फिर दर्जी को दिया, दर्जी के वहां भी कितने लोग काम करते थे, वो एक कुर्ते में भी सिलने वाला अलग है, उसका काज बटन करने वाला अलग है, ये सब लोग अलग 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 लोग। एक कुर्ता हमने लिया, उसमें कितने लोगों का पसीना मिला हुआ है। तो उन सभी के प्रति हम ऋणी हैं, हमारे कृतज्ञता का स्वीकार करना चाहिए उन सभी के प्रति। ये जो नहीं करता है तो पूरे व्यवस्था तंत्र को नुकसान पहुंचता है। और याद रखना, पूरी सृष्टि में एक मनुष्य ही है जो ये पूरी सिस्टम को बिगाड़ता है। पशु कभी नहीं बिगाड़ते, गाय कभी मांस नहीं खाती, शेर कभी घास नहीं खाता, लेकिन मनुष्य है वो सब खाता है।
प्राणी कभी भी ये सिस्टम को नहीं बिगाड़ते, वो हमेशा they will always follow the system. मनुष्य सिस्टम, और कुछ लोग तो इतने विकृत मानस के होते हैं, विकृत दिमाग के होते हैं कि वो सिस्टम को तोड़ने में अपनी महानता समझते हैं, है मूर्खता हो, लेकिन वो जितनी सिस्टम तोड़ते हैं उनको लगता है देखो देखो मैं तो जो चाहूं कर सकता हूं। ये पापी लोग हैं, ये लोग न रहे सृष्टि में तो बेहतर होगा, अच्छे होगा। तो प्रिय स्वजनों, जीवन जीने के दो ढंग हैं, याद रख लीजिएगा। एक तो सृष्टि के क्रम के अनुसार जीना, जिसको यहां भगवान कहते हैं अनुवर्तयति, और दूसरा सृष्टि के क्रम से विरुद्ध जीना, न अनुवर्तयति। जीवन के धारा को अनुकूल होकर बहना, ये अच्छे लोग हैं, पुण्यशाली लोग हैं, और जीवन की धारा से विपरीत जो जीते हैं वो पापी लोग हैं। और याद रखना, आप सृष्टि से, ईश्वर से, परम ऊर्जा से प्रेम कर सकते हो, उसके साथ सिंक्रोनाइज कर सकते हो, तो जीवन में ऊर्जा बढ़ेगी। उसके साथ विरोध में उतरोगे, सृष्टि के साथ विरोध, परम शक्ति परम ऊर्जा के साथ विरोध, कैसे बचेगा व्यक्ति? एक बहुत सुंदर सचोट परीक्षा इस श्लोक में, तीसरे अध्याय के सोलहवें श्लोक में भगवान ने दे दी। जीवन में पापी कौन है और पुण्यात्मा कौन है? अभी तक हमारे विचार क्या थे? पापी मंदिर में जाके जो नारियल फोड़ता है, हाथ जोड़ता है, आरती करता है, प्रसाद खाता है, वो पुण्यवान वो है, हम उसका विरोध नहीं करते। लेकिन यहाँ भगवान कहते हैं जो सृष्टि के नियमों का पालन करता है वो पुण्यवान है, और सृष्टि के चक्र से विपरीत जो चलता है वो पापी है। जो परोपकार करता है वो पुण्यवान है, जो केवल स्वार्थ के लिए जीता है वो पापी है। और ये सृष्टि के साथ, परमात्मा के साथ संघर्ष में उतरने वाला व्यक्ति कभी जीवन में सफल हो नहीं सकता। परमात्मा की आज्ञा का, परमात्मा की सृष्टि का, परमात्मा के नियमों का प्रेमपूर्ण रूप से समर्पित भाव से पालन करना, यही जीवन में सुखी होने का एकमात्र अमोघ उपाय है। प्रिय स्वजनों, इस उपाय का हम पालन करें और सृष्टि में सुंदर रूप से जिएं। आज की बात पूरी करने से पहले एक सुंदर छोटी सी बात आपसे कह दूं। Satkarma Parivar के द्वारा कैडिला फार्मास्यूटिकल परिवार के तत्वावधान में उनके मनोरथी पद में मातोजी शीलाबेन इंद्रवदन मोदी के पुण्य स्मरण में जो वैश्विक सामूहिक Bhagavat कथा का आयोजन Satkarma Parivar ने किया है, प्रिय स्वजनों, बहुत सुंदर प्रतिसाद आपके लोगों पास से मिला है।
ये आप सुनेंगे तो शनिवार को, लेकिन ये रिकॉर्डिंग हो रहा है। बेटा आज कौन सा हुआ? शुक्रवार। हाँ, शुक्रवार और 25 तारीख को हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। एक, एक हजार आठ पोथी हो चुकी है, ऑलरेडी रजिस्टर्ड 1008 पोथी फ्रॉम वर्ल्ड ओवर। तो जिन जिन लोगों ने पोथी रजिस्टर करवाई है अपने पितरों के लिए, अपने खुद के लिए या निष्काम अनुष्ठान के लिए, उन सभी को बहुत बहुत आशीर्वाद। और उन सभी के लिए सूचना का एक विशेष वीडियो बना हुआ है, वो आप तक पहुंचेगा। आप पारायण का उसका पालन करें और अधिक से अधिक लोगों को इस ज्ञान यज्ञ में सम्मिलित होने के लिए प्रेरित करें, क्योंकि बिल्कुल निःशुल्क भाव से ये हमारा यज्ञ है। Satkarma Parivar का, केडीवाला फार्मास्यूटिकल परिवार का, निष्काम भाव से, परोपकार के भाव से, समाज के पास से एक रुपया लेना नहीं, कोई अपेक्षा नहीं है, केवल सेवा के रूप में। और इस पेंडेमिक की स्थिति में जिन्होंने अपने स्वजनों को गवाया है, उनके मन को दृढ़ता देने के लिए, Positivity प्रदान करने के लिए सेवा का प्रकल्प है। आप सभी उसमें सम्मिलित होइए। पोथी रजिस्टर तो अवश्य कराइए, यदि न कराई हो कोई बात नहीं, कथा श्रवण के लिए भी ये PujyaShreeBhai चैनल को subscribe करें और भी लोगों को प्रेरित करें ताकि इस चैनल के ऊपर वो कथा और आने वाले अति सुंदर जो कार्यक्रम है, नियमित प्रवचन है, Gita for The Modern Age, फिर success and happiness the practical way, Vidur नीति पर प्रवचन, ऐसे कई कई आप चैनल में जाएंगे तो पता चलेगा कितना भंडार पूरा भरा हुआ है आध्यात्मिक प्रेरणा का। आप सभी उसमें लाभान्वित होइए। PujyaShreeBhai चैनल को subscribe करें, अन्यों को भी प्रेरित करें। भगवान श्री Krishna की कृपा आप सभी पर बरसती रहे, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, आनंदित रहें और प्रभु कृपा का अनुभव करते रहें, जीवन को सफल बनाएं। यही शुभकामना के साथ कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणत क्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। ओम शांति शांति शांति।